Hello foodies, welcome back to cumin curry. आज हम बनाने वाले हैं aloo shimla mirch ki sabji. बहुत ही क्विक है, सिंपल है और थोड़ी सी मसालेदार बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक लोहे की कढ़ाई में आपको तीन से चार टेबल स्पून के जितना कोई भी कुकिंग ऑयल लेना है। मैंने मस्टर्ड ऑयल यानी कि सरसों का तेल लिया था। इसमें दो बड़े आकार के आपको आलू चॉप करके ऐड करने हैं। इसको जब तक ये लाल ना हो जाए तब तक इसको आपको फ्राई करना है। तो जब आलू थोड़े से लाल हो जाए तो आप इसको निकाल लीजिए। बिल्कुल इस स्टेज तक आपको इसको फ्राई करना है। अब बस इस पॉइंट पे मैं आलू निकाल लूँगी और फिर इसके बाद हम शिमला मिर्च को चॉप करके ऐड कर देंगे। तो शिमला मिर्च को भी थोड़ा सा फ्राई करना है, बट लाल नहीं करना है जैसे हमने आलू को किया था। जस्ट इसको करीबन तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे और इसको भी निकाल लेंगे। बस एक हल्का सा कलर आ जाए उस पॉइंट पे हम शिमला मिर्च को भी निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं जैसे चाइनीज़ वेजिटेबल हम फ्राई करते हैं बिल्कुल उस तरीके से आपको शिमला मिर्च फ्राई करनी है। अब जो तेल बचा हुआ है उसमें हम ऐड कर देंगे मसाले। तो ये हाफ टेबल स्पून के जितना मैंने ज़ीरे का तड़का दे दिया। उसके बाद वन टेबल स्पून के जितना कुटा हुआ हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट डाला है, कोर्सली कुटा हुआ था ये, तो बहुत फाइन मैंने नहीं पीसा है। और उसके बाद मैंने एक प्याज को एकदम खोल के उसके एक एक परत को डाल दिया है। आप चॉप करके भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है हाफ कप के जितना ये प्याज और गार्लिक का पेस्ट है। तो इसमें मैंने एक प्याज और करीबन आठ से दस कलियां लहसुन की यूज़ की थी, उसका मैंने एक फ़ाइन प्यूरे बना लिया, इसको हमने ऐड कर दिया। इसको अच्छे से भूनेंगे मीडियम लो फ्लेम पे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के जितना हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं जितना भी तीखा पसंद हो। वन बाई फोर टी स्पून के जितना गरम मसाला और हाफ टी स्पून के जितना आपको भुना ज़ीरा पाउडर ऐड करना है और करीबन वन टेबल स्पून के जितना आपको धनिया पाउडर ऐड करना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि मैंने बहुत कम तेल यूज़ किया था, तो अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया ताकि मसाले जले नहीं, करीबन फोर टू फाइव टेबल स्पून के जितना। बस मसालों को अच्छे से भूनना है आपको धीमी ही आंच पे। अगर इसमें तेल ज़्यादा होता तो मसाले भुनने के बाद तेल साइड से रिलीज़ होना शुरू हो जाता है, बट क्योंकि हमने बहुत कम तेल डाला था तो इस वजह से उस तरीके से आपको नहीं दिखेगा। अब इस पॉइंट पे जब मसाले का कलर थोड़ा चेंज हो जाए उस पॉइंट पे आप फ्राई किए हुए शिमला मिर्च और आलू ऐड कर दें। इसको मिक्स करें और नमक स्वादानुसार ऐड करने के बाद इसको कवर करके आपको करीबन धीमी आंच पे सात से दस मिनट के लिए कुक करना है, क्योंकि ऑलरेडी सारी सब्जियां फ्राइड हैं तो ये पहले से पका हुआ है। दोस्तों आप चाहे तो इस recipe में टमाटर भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे aloo shimla mirch बिन टमाटर के ही पसंद है। तो सबसे लास्ट में जब ये सब्ज़ी बन जाए खूब ढेर सारे धनिया पत्ते ऐड करें और इसे किसी भी तरीके की इंडियन ब्रेड के साथ सर्व करें। रोटी, चपाती, नान किसी के भी साथ ये बहुत अच्छे लगते हैं। तो दोस्तों अगर आज की recipe पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए।